सो हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका Pyare Gamer और आज की इस video में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, आज मेरे पास है gamesir का X two type C mobile gaming controller. So इसका आज हम रिव्यू करने वाले हैं, unboxing करने वाले हैं और इसमें गेमिंग करने वाले हैं free fire, PUBG, call of duty, Asphalt Nitro, मतलब काफ़ी सारे गेम को हम इसमें टेस्ट करने वाले हैं। किस प्रकार से की मैपिंग करते हैं, किस प्रकार से गेम की सेटिंग करते हैं, सब कुछ आपको बताऊंगा। सो गाइस, video को लास्ट तक जरूर वॉच करना और जो मैं की मैपिंग बताऊंगा उसको यदि मिस कर दिए तो बिल्कुल की मैपिंग नहीं हो पाएगी और काफ़ी सारी प्रॉब्लम इस गेम controller में आएगी। तो video को स्किप नहीं करना। Video पसंद आए तो video को लाइक कर देना और कमेंट कर देना कि आपको ये गेम पैड कैसा लगा है। एक ब्लूटूथ ईयरफोन के साथ साथ एक डाटा केबल आया है। अब बारी आती है गेम पैड की। ये जो गेम पैड है, ये जो गेम पैड है वो गेमसर का है, एक्स टू टाइप सी, ठीक है, mobile gaming controller, mobile gaming controller है गाइस। और ये पूरा पैक है, यहाँ से शायद गिरे तो नहीं गया था, पता नहीं। ओके, बॉक्स के ऊपर यहाँ पर काफ़ी कुछ लिखा हुआ है, ओ टी जी गेमसर, और बीच में गेम controller का चित्र है। बैक साइड में और राइट साइड में और लेफ्ट साइड में पीछे भी देख सकते हो, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस है। ओ भाई, एक पूरा का पूरा बॉक्स है अंदर भी। Gamesir X two, quality bag की काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर दो चैन है, गेमसर का लॉकेट भी है इसमें, इसको निकालते हैं। ओह my God, इसको नीचे रखते हैं। एसेसरीज देख लेते हैं इसके अंदर क्या क्या है। Gamesir X two type C mobile gaming controller, user manual है ये। इसके अंदर ये जो controller है उसको कैसे सेटअप करना है और कितनी बटन्स है और मतलब कि सारा कुछ इसके अंदर दिया गया है। ये thank you card है जो कि हमको गेमसर की तरफ से मिला है, वो है, इसको मतलब स्टिकर है, इसको हम कहीं लगाएंगे नहीं। ओके, आप देख सकते हो ये है गेमसर का controller. इसकी क्वालिटी तो मुझे काफ़ी हद तक अच्छे लग रही है, मतलब पूरा का पूरा प्लास्टिक है लेकिन क्वालिटी बेस्ट है। जॉयस्टिक दो है, एक ब्लू कलर है इसमें और यहाँ पर रेड है, लेफ्ट में रेड कलर का है और राइट में ब्लू कलर का है। जॉयस्टिक का काम करता है, अच्छी क्वालिटी है इसकी भी। ऊपर में रबर लगा हुआ है और यहाँ पे बटन है राइट साइड में एक्स ए बी वाई और एस का बटन है। ये एस का मुझे न्यू बटन देखने के लिए मिला है और ये होम का बटन है, आप देख सकते हो। और यहाँ पर पता नहीं ये काय का बटन है, इसको यूज़ करके देखेंगे। यहाँ पर जी का बटन है, ऊपर नीचे दाएं बाएं, ठीक है। और यहाँ पर आईफोन्स के लिए भी और एंड्रॉयड के लिए दोनों के लिए आता है।
बट मैंने एंड्रॉयड के लिए बुलाया हूँ, पर टाइप सी है। जो बंदे टाइप सी फ़ोन चलाते हैं उसके लिए ये बेस्ट है और यूज़ भी हो जाएगा। यहाँ पर एक स्टिकर इसको हम निकालते हैं। पीछे में और राइट में और लेफ़्ट में पूरा रबर है, जिससे फ़ोन की ग्रिप काफ़ी हद तक अच्छी बनी रहेगी। और ये जो है वो एक्सपेंड हो जाता है, थोड़ा सा लंबा हो जाता है, जिसमें काफ़ी बड़ी डिस्प्ले भी इसके अंदर आ जाएगा। पीछे में रबर है ग्रिप बनाने के लिए। यदि ऐसा फ़ोन पकड़ेंगे तो काफ़ी शानदार ग्रिप रहेगी, मज़े आ जाएंगे, ठीक है। इस गेम कंट्रोलर में हम गेम खेलना स्टार्ट करेंगे, लेकिन इस गेम कंट्रोल को हम यूज़ कैसे करेंगे, इसको ऑन कैसे करेंगे, सब कुछ बताऊंगा, ठीक है। तो ये गेम कंट्रोल को कंट्रोल करने के लिए एक ऐप की ज़रूरत पड़ेगी। तो जाना है सिंपल सा प्ले स्टोर के अंदर, वहाँ पे सर्च करना है गेम सर, ठीक है। यहाँ पर गेम सर जैसे सर्च करोगे, यहाँ पर ये सबसे ऊपर वाला ये जो ऐप है उसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद ऐप को कर देना है ओपन। यहाँ पर कुछ परमिशन मांगेगा और अलाउ करने के लिए बोलेगा तो अलाउ कर देना है, एग्री करने के लिए बोलेगा। यहाँ पर इस टाइप से कुछ इसको सेटअप करना है। सेटअप करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें कौन-कौन से गेम चल सकते हैं वो पूरा का पूरा यहाँ दे दिया गया है। सबसे पहले और यहाँ पर इसमें जो बीच वाला ऑप्शन है उसमें जाना है, कनेक्ट में क्लिक करना है, ठीक है। कनेक्ट करने के लिए ये जो टाइप सी है पोर्ट है और फ़ोन का पोर्ट है उसको यहाँ पर लगा देना है। बिल्कुल ऐसा सिंपल सा लग जाता है। लगने के बाद ओके, अब ये लग चुका है। अब पूरा का पूरा यहाँ पर ये लग चुका है और इसके साथ ये ऑटोमेटिक कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हो जो ब्लू लाइट जल रही है, इसका मतलब ये है कि ये जो गेम कंट्रोलर है गेम सर का, वो इससे कनेक्ट हो चुका है, जुड़ चुका है, ठीक है। अब क्या करना है कि कोई भी गेम को ऐड करने के लिए इस गेम कंट्रोलर से तो कुछ नहीं करना है, सिंपल सा ये प्लस वाले आइकॉन में क्लिक करना है, कोई भी ऐप को टच करना है इस टाइप से और ऐड में क्लिक कर देना है और वो ऐप यहाँ पे आ जाएगा। मैंने काफ़ी सारे ऐप को यहाँ पर, अ, इसमें ऐड करके रखा है, डाउनलोड करके रखा है। ये जो छोटे मोटे गेम तो वो चल जाएंगे, लेकिन free fire, PUBG, call of duty ये जो भारी गेम है तो इसमें चलेंगे कि नहीं चलेंगे वो मैं बताता हूँ। और इसमें मैं आपको बिल्कुल भी की मैपिंग करके बताऊंगा कि किस टाइप से की मैपिंग करनी है शुरू से लेकर लास्ट तक। सो अभी तक यहाँ पर मैंने आपको बताया। अब यहाँ पर सबसे फर्स्ट जो हम गेम ट्राई करने वाले हैं वो है free fire, क्योंकि free fire के ज़्यादा यूज़र्स हैं मुझे ऐसा लगता है मेरे चैनल में। तो मैं सबसे पहले free fire को यूज़ करूँगा। यहाँ पर कुछ इंटरफेस आया है, यहाँ पर ये बोल रहा है जी प्लस होम की दबाइए, ठीक है। ये है जी का बटन और ये होम का बटन, तो इसमें मैं क्लिक करता हूँ, क्लिक करके रखता हूँ, ओके। यहाँ पर कुछ इस प्रकार से सेटिंग हुआ है।
अब यहाँ पर एक बार नोटिफिकेशन आएगी कुछ, इसको ओके कर देना है, फिर से वहीं पे चल जाना है। अब यहाँ पर मैं free fire में क्लिक करूँगा और यहाँ पर लॉन्च में क्लिक करूँगा, इनेबल में क्लिक करूँगा, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा और फिर नीचे चल जाना है, स्क्रॉल स्क्रॉल, और यहाँ पर डिस्प्ले को कर देना है ऑन, मतलब परमिशन ऑन कर देना है, बैक चले जाना है, बैक चले जाना है। अब फिर से मैं गेम को ओपन करूँगा। अब यहाँ पर free fire मैक्स है वो ओपन हो चुका है, यहाँ पर उसका लोगो आ चुका है। पूरा की मैपिंग में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, किस प्रकार से की मैपिंग करना है। देखो मैं जैसे शुरू से बता रहा हूँ आपको वैसे ही करना है। यदि स्किप करोगे video को तो काफ़ी प्रॉब्लम आएगी की मैपिंग करने में, फिर तुम ही बोलोगे प्यारे भाई यार क्या ही बताया आपने, कुछ समझ में भी नहीं आया, ठीक है। तो मैं जैसा करता हूँ आपको वैसे वैसे ही करना है। इस प्रकार से मेरे जो कंट्रोल है उसको मैं यहाँ पर ला लेता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो लोगो है उसमें मैंने क्लिक किया, देखो काफ़ी सारे यहाँ पर बटन है, तो ज़्यादा कुछ नहीं करना है। सबसे ज़्यादा जो मेन सेटिंग है वो कैमरे की है, जैसे कि यहाँ पर मैं कर रहा हूँ ऊपर नीचे लेफ्ट राइट, ठीक है। किस प्रकार की इसकी सेंसिटिविटी को मैनेज करना है वो बताता हूँ। यहाँ पर गेम कंट्रोल में जाएंगे और इसमें क्लिक करेंगे राइट वाले में, यहाँ पर ये वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे, सेटिंग में क्लिक करेंगे, स्टिक मोड है तो इसको ज़ीरो करके रखना है। एक्शन रेंज उसको फुल स्क्रीन करना है, ठीक है। फुल स्क्रीन करने के बाद ये जो नीचे वाला हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल है उसको पैंतालीस पैंतालीस में सेट करने के बाद यहाँ पर यस कर देना है। यस करने के बाद कट वाले में क्लिक करना है और सेव टू एसेसरी में क्लिक कर देना है, ठीक है। यदि आपने ये जो सेटिंग है उसको गड़बड़ कर दी तो उतना अच्छे से चलेगा नहीं, मतलब चलेगा ही नहीं, कहीं लैग होगा तो कहीं ज़्यादा सेंसिटिव हो जाएगी, कहीं कम सेंसिटिविटी हो जाएगी। तो ये जो है सेंसिटिविटी का ये जो मैंने कंट्रोल बताया, सेटिंग बताया, इसको सेम टू सेम अप्लाई करना है। मुझे भी इसको समझने में काफ़ी टाइम लग गया, दस बीस मिनट तो सिर्फ इसकी सेंसिटिविटी को कंट्रोल करने में लग गया, ठीक है। अब मैं बताता हूँ की मैपिंग कैसे करना है। ये जो ऐड बटन का ऑप्शन है वहाँ पे क्लिक करना है और ये जो क्वेश्चन वाला एक जो बटन दिख रहा है इसमें क्लिक करना है, ड्रैग करना है और जिस भी बटन के ऊपर सेट करना है वहाँ पर ला के छोड़ देना है। और जैसे कि मैंने इसमें छोड़ दिया, अब मेरे को ये वाले से गन को रिलोड करना है तो मैंने इसमें क्लिक कर दिया, ठीक है। एक बार फिर से मैं करता हूँ, इसको टच कर रखते हैं, यहाँ पर ला के ड्रैग करके छोड़ देते हैं। अब इसको मैं इसमें सेट कर दिया, तो ये जो बटन है इससे सेट हो चुका है। अब ऐसे करके सारी बटन को हम सेट करेंगे और जो लेफ़्ट वाला जॉयस्टिक है उसको हम यहाँ पे लाएंगे और लेफ़्ट साइड में करके इसको थोड़ा सा हम छोटा कर देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो जितनी भी की है मैंने सेट करके रख लिया हूँ। अब इसको सेव करने के लिए सिंपल सा ये जो रेड वाला बटन है उसमें क्लिक करना है, ठीक है। कट वाले ऑप्शन में क्लिक करना है, सेव टू एसेसरी में क्लिक करना है। जैसे ही करोगे तो यहाँ पर सेविंग का एक नोटिफिकेशन आएगा, इंटरफेस आएगा और ये हो जाएगा सेव और ये हो जाएगा सेट। तो यहाँ पर जितने भी बटन्स हैं, जितने भी हमने कंट्रोल्स को सेव किया है, सेट किया है, वो यहाँ पर आ चुका है।
देखो गाइस, यहाँ पर जितनी भी बटन हैं, जितने भी मैंने बटन सेट करके रखा है, सब अच्छी तरीके से काम कर रही हैं। जितनी भी बटन है सबकी सब यहाँ पर काम कर रही हैं, ठीक है। देखो, मैं इस गेम कंट्रोलर में पहली बार खेल रहा हूँ तो मुझे उतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन यदि मैं बारी बारी से इसमें बहुत दिन तक की खेलूँगा तो काफ़ी हद तक इसकी सेंसिटिविटी कंट्रोल में होगी और मैं इससे अच्छा गेम प्ले कर पाऊँगा। अब यहाँ पर हमने free fire खेल ली है, free fire में तो best one of the best चल रहा है। अब देखते हैं call of duty और अदर गेम। जितना इसमें की मैपिंग किया है उसमें भी उतना ही करना पड़ेगा, लेकिन थोड़ा सरल हो जाएगा। देखो गाइस, यहाँ पर call of duty में मैंने कुछ इस प्रकार का सेटअप किया है। पूरी की कुछ बहुत ही इत्मीनान से देखो, ध्यान से देखो, इस प्रकार से मैंने सेट किया है। जैसे मैंने free fire में की मैपिंग की थी वैसे ही इसमें भी की मैपिंग करना है, लेकिन जो सेंसिटिविटी है उसको सेटिंग में जाके कम ज़्यादा कर सकते हो, क्योंकि call of duty में उतनी सेंसिटिविटी बहुत ज़्यादा हो जाएगी और एम ही कंट्रोल नहीं होगा, तो एम के लिए सेंसिटिविटी थोड़ा सा कम कर सकते हो जॉयस्टिक का। और call of duty में मैं ट्राई किया, पूरी की पूरी बटन ठीक तरीके से काम करे, जॉयस्टिक हो गया और जितने भी बटन है एक्स वाई जेड। इसमें मैंने रेसिंग गेम जैसे कि नीड फॉर स्पीड और कार हाईवे गेम, ठीक है, और भी काफ़ी सारे लॉर्ड सिग्नल, इसमें गाइस सारा कुछ अच्छे से कंट्रोल होता है। जॉयस्टिक वगैरह जितने भी बटन है पूरी तरीके से अच्छा समझ में आ रहा है और सारा का सारा जो बटन है वो अच्छे से काम कर रहा है। काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग और भी गेम इसमें ट्राई कर सकते हैं, स्पीड वाले या जो बैटल ग्राउंड वाले गेम है वो भी इसमें ट्राई कर सकते हैं। और मैंने इसमें असफाल्ट नाइट्रो भी खेला है, काफ़ी ज़्यादा शानदार, और इसकी ग्राफिक्स तो वैसे ही काफ़ी हद तक अच्छी है और बटन सारा कुछ बहुत ही अच्छी तरीके से काम कर रहा है। सो गाइस, ये जो गेम कंट्रोलर है सर जी का, मुझे काफ़ी हद तक पसंद आया और सारे बटन बहुत ही अच्छे से काम कर रहे थे। ज़्यादा भी ज़्यादा एडवांस नहीं है, बहुत ही बेकार भी नहीं है, मतलब कि इसमें अच्छा खासा गेम हम खेल सकते हैं। हमने free fire ट्राई किया और call of duty ट्राई किया, असफाल्ट नाइट्रो और काफ़ी सारे हमने गेम ट्राई किए और काफ़ी हद तक मुझे अच्छा लगा। की मैपिंग भी ज़्यादा कठिन नहीं है, बहुत सरल है और ये खुद का इसका गेम वाला है, मतलब खुद का ऐप है, तो इसमें I D Y D block होने का कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। मुझे काफ़ी हद तक अच्छा लगा। तो गाइस, यदि ये वीडियो आपको पसंद आती है तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू वाले बेल को पर सेट कर डाला। ऐसे ही काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग सी वीडियो में लेके आता हूँ अपने चैनल में, गेम पैड और गेम कंट्रोलर और फ़ोन के रिव्यू, unboxing वगैरह काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग सा हमारे चैनल में आता रहता है। तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू वाले बेल कॉल पर सेट कर डालना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank for watching, keep support, love my family. अभी के लिए बस इतना ही, बाय बाय।